नमस्कार दोस्तों, मैं मयूर सूर्यवंशी आपका मित्र स्वागत करता हूं सूर्यवंशी एकेडमी के इस यूट्यूब चैनल पर आप सभी का। दोस्तों, आशा करता हूं कि पिछले सभी वीडियो जिसको मैंने ऑडियो लेक्चर के माध्यम से बनाया था वो सभी आपने सुने होंगे और आपके वो काम में भी आए होंगे। आज का जो टॉपिक लिया है, आज हम जानने वाले हैं राजनीतिक विचारधाराओं के बारे में। राजनीतिक विचारधाराएं ऐसी जिसे आपको पढ़ के बहुत इंटरेस्ट आएगा, या कई बार आप जब पॉलिटी पढ़ते होंगे या किसी अन्य प्रकार की किताब पढ़ते होंगे, इतिहास पढ़ते होंगे, तब आपको कुछ शब्द बहुत परेशान करते होंगे। जैसे कि आपके सामने कभी कोई शब्द आ गया कि श्रमिक संघवाद क्या होता है या अराजकतावाद क्या होता है। इस प्रकार से अगर आपसे कोई पूछता है सामंतवादी व्यवस्था के अंदर ये वाली बातें थी तो सामंतवाद क्या होता है, उदारवाद हो गया, पूंजीवाद हो गया, या फिर एक नया टॉपिक और आता है कि प्रारंभिक समाजवाद क्या था। एक और शब्द आता है फेबियनवाद, तो फेबियनवाद के बारे में हम जानेंगे आज, मार्क्सवाद के बारे में, गिल्ड समाजवाद के बारे में, नाजीवाद के बारे में। नाजीवाद से तानाशाही जुड़ी हुई है तो उसको भी समझ लेंगे और जानने का प्रयास करेंगे कि फांसीवाद के अंदर क्या था। तो इस प्रकार से ये प्रमुख राजनीतिक विचारधाराएं, जिसमें हमारा एक माओवाद भी आ जाएगा, माओवाद से निकल के मार्क्सवाद आ जाएगा, तो बहुत सारी अलग-अलग चीज़ें हैं, तो इन सभी को आज हम जानने का प्रयास करेंगे। तो दोस्तों क्लास स्टार्ट करते हैं, को समझने का प्रयास करते हैं। पूंजीवाद एक ऐसी अवधारणा है।
अब अगर बात की जाए पूंजीवाद की, तो पंद्रहवीं शताब्दी में यूरोप में जो नई व्यवस्था उभर रही थी उसे ही पूंजीवाद कहा गया है। पूंजीवाद के अंतर्गत उत्पादित वस्तुओं पर व्यक्तिगत स्वामित्व जो है वो होता है और उत्पादन का मुख्य उद्देश्य जो होता है वह मुनाफा कमाना होता है, ना कि वेलफेयर। इस व्यवस्था में मजदूरों के पास कुछ भी नहीं होता है, कुल मिला के जो कुछ भी होता है वो मालिक मालिक के पास होता है। वे जो है मजदूर मजदूरी के लिए काम करते हैं और पूंजीवाद के अंतर्गत संपदा के स्वामित्व को पूंजीपति कहा जाता है। एक्चुअल में जिसके पास प्रॉपर्टी होगी वो पूंजीपति कहलाएगा। पूंजीवाद के उदय और विकास में उपनिवेशीकरण की भूमिका बहुत हद तक रही है और यही पूंजीवाद जो था, इस पूंजीवाद ने ही साम्यवाद को जन्म दिया और इस पूंजीवाद की विभीषिका ने ही कार्ल मार्क्स जैसे विचारकों को भी जन्म दिया है।